इंडियन मार्केट में SUVs की काफ़ी डिमांड है क्योंकि लोग इन कार्स को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और आज हम ऐसे ही 10 upcoming SUVs की बात करेंगे जो 2024 में भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। पर उससे पहले अगर आप Comfy Cars में नए आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है फोक्सवैगन टाउस। टाउस एक five seater mid size SUV है जो कि आप सबको यहाँ पर बहुत ज़्यादा पसंद आ जाएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी दस लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन सत्रह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही स्टाइलिश है, देखने में कार बहुत ही प्रीमियम और लग्जरी लगती है। तो फ्रंट में आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलते हैं, एलईडी डीआरएल आपको दिए जाते हैं और नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। इस कार में दोस्तों यहाँ पर आपको 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा और आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे। इंजन यहाँ पर आपको दिया जाएगा एक ही, जो कि है 1.5 लीटर का TSI turbo charge petrol engine, जिसमें आपको 158 bhp की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करें तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। फाइव सीटर SUV के अंदर ये कार आती है। इसमें आपको वेंटिलेटर फ्रंट सीट्स मिलेगी, एट इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, TFT driver display, cruise control, manual AC, electronic parking brake, ये सब आपको दिया जाएगा। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलेगा इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल मिलेगा, यहाँ पर आपको blind spot, ABS, EBD, hill hold assist, ये सब कुछ आपको दिया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो दोस्तों मिड अक्टूबर में ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर टू पर आती है टोयोटा रैव फोर। रैव फोर एक प्रीमियम फाइव सीटर SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 21 लाख रुपीस के अंदर में मिल जाता है। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी स्पोर्टी, स्टाइलिश और प्रीमियम देखने में कार बहुत ही लग्जरी और स्टाइलिश लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलती है, उसी में इनबिल्ट एलईडी डीआरएल और नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप दिए जाते हैं। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और आपको यहाँ पर बल्ब इंडिकेटर मिल जाते हैं। इस कार में दोस्तों आपको 195 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा और आपको 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलेंगे। पहला आपको मिलेगा 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल और दूसरा आपको दिया जाता है 2 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाएगा और आप इसके हाइब्रिड वाले वेरिएंट से तकरीबन 18 के तक का माइलेज निकाल सकते हो। इंटीरियर से बात करें तो फाइव सीटर SUV के अंदर ये कार आती है तो आपको बहुत ही स्पेशियस कैबिन दिया जाता है, auto AC, cruise control, electronic parking brake, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, ADAS system, blind spot, ये सब कुछ आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो नवंबर स्टार्टिंग में ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर थ्री पर आती है होंडा H R V. H R V एक बहुत ही शानदार five seater mid size SUV है जो कि आप सबको यहाँ पर पसंद आने वाली है। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 21 लाख रुपीस के अंदर दिया जाएगा। जो कार में लुक्स एंड डिज़ाइन है बहुत ही स्टाइलिश, प्रीमियम और लग्जरी है, देखने में कार बहुत ही प्रिटी लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको फुल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलता है, एलईडी डीआरएल और नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप दिए जाते हैं। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको बल्ब इंडिकेटर मिल जाते हैं। इस कार में आपको 195 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा और 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स आपको मिल जाएंगे। इंजन यहाँ पर आपको दो मिलते हैं। पहला आपको मिलेगा 1.5 लीटर का i VTEC turbo charge petrol engine और दूसरा आपको दिया जाता है 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाता है। और हाइब्रिड वाले वेरिएंट से आप तकरीबन 20 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। इंटीरियर से बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत ही स्पेशियस इंटीरियर मिलता है, तो आप कंफर्टेबल होकर अपनी फैमिली के साथ ट्रैवल कर लोगे। 7 इंच आपको यहाँ पर T F T driver display दिया जाएगा, मीटर क्लस्टर मतलब, और आपको यहाँ पर 10 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम भी दिया जाएगा। डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल आपको यहाँ पर दिया जाएगा। बहुत ही स्पेशियस कैबिन मिलता है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया। रियर एसी वेंट्स आपको मिलते हैं और यहाँ पर आपको 4 यूएसबी पोर्ट्स भी दिए जाएंगे। रिमोट इंजन स्टार्ट भी मिलेगा। सेफ्टी के लिए 6 airbags, A B S, E B D, lane departure warning, adaptive cruise control, auto high beam, ये सब कुछ आपको दिया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है, तो दोस्तों दिवाली 2024 में ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर 4 पर आती है रेनॉल्ट ऑस्ट्रेल। ऑस्ट्रेल एक 5 सीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 10 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो कार में लुक्स एंड डिज़ाइन है वो आपको काफ़ी स्टाइलिश और सिंपल मिलता है, लेकिन कार देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको फुल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलता है, उसी में इनबिल्ट आपको एलईडी डीआरएल मिलते हैं और आपको नीचे एलईडी फॉग लैम्प प्रोवाइड करवा दिया जाता है। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। यहाँ पर आपको 185 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगा और आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको एक ही इंजन मिलता है जो कि है 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 130 bhp की पावर और 160 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको दिया जाता है और इस इंजन से आप तकरीबन 22 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। यहाँ पर दोस्तों इंटीरियर से बात करें तो आपको फीचर्स मिलते हैं 10 inch infotainment system, T F T driver display, auto A C, ventilated front seats, steering wheel mounted control और जो सेफ्टी फीचर्स उसमें आपको मिलते हैं adaptive cruise control, blind spot, safe exit warning, 6 airbags, A B S, E B D और आपको एडा सिस्टम भी दिया जाता है। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो मिड नवंबर में ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर 5 पर आती है निसान किक्स। किक्स एक 5 सीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 10 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो कार में लुक्स एंड डिज़ाइन है वो काफ़ी स्पोर्टी, एग्रेसिव और मॉडर्न है। देखने में कार बहुत ही स्टाइलिश और प्रीमियम लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप मिलता है, वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। यहाँ पर आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और आपको 200 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंजन आपको इस कार में मिलेगा 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल और 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात कर लेते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे।
जो कार में फीचर्स जैसे कि हो गया blind spot, climate control, leather upholstery seat, safety के लिए six airbags, A B S, E B D, T F T driver display, ten inch infotainment system, ये सब कुछ आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो दिवाली 2024 तक ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर सिक्स पर आती है Hyundai Santa Fe. Santa Fe एक प्रीमियम सेवन सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी ट्वेंटी लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन तीस लाख रुपए के अंदर मिल जाता है। जो कार में लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी स्टाइलिश और प्रीमियम देखने में कार बहुत ही गजब की लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप दिया जाता है, तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको बल्ब इंडिकेटर दिए जाते हैं। एटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और आपको दो सौ पाँच एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इस कार में आपको इंजन मिलेगा टू लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन। अब अगेन यहाँ पर आपको हाइब्रिड मिलता है, जो फ्यूल एफिशिएंसी वो आपको बहुत ही शानदार दी जाएगी। तो इस कार से आप तकरीबन एटीन के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको दिया जाएगा। इंटीरियर से बात कर लेते हैं तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स जैसे कि हो गया twelve inch infotainment system, twelve inch T F T driver display भी आपको यहाँ पर दिया जाएगा, dual zone climate control, heads up display, wireless charging, safety के लिए six airbags, A B S, E B D और आपको एडास सिस्टम भी मिल जाएगा। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो नवंबर स्टार्टिंग में ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर सेवन पर आती है होंडा पायलट। पायलट एक बहुत ही शानदार सेवन सीटर एसयूवी है जो कि आप सबका यहाँ पर दिल जीत लेगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी बीस लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन तीस लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो लुक्स एंड डिज़ाइन है बहुत ही एग्रेसिव और मॉडर्न है, देखने में कार बहुत ही शानदार लगती है। देखा जाए तो काफ़ी कम कीमत में आपको फॉर्च्यूनर का तोड़ फोड़ मटीरियल यहाँ पर मिलने वाला है। वहीं अगर बात करें इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप मिल जाएगा, वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। इस कार में आपको एटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और दो सौ दस एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको दिया जाएगा टू लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात कर लेते हैं तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स जैसे कि हो गया nine inch infotainment system, T F T driver display, heated and ventilated front seats, dual zone climate control, ADAS system भी आपको यहाँ पर दिया जाएगा, ब्लाइंड स्पॉट, सेफ्टी के लिए six airbags, A B S, E B D सब कुछ आपको ऑफर करवा दिया जाएगा। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो मिड नवंबर में ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर एट पर आती है निसान पेट्रोल। पेट्रोल एक बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही क्लासिक सेवन सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी तीस लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन चालीस लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। फॉर्च्यूनर का मार्केट ये कार पूरी तरीके से यहाँ पर गिराने वाली है। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन बहुत ही स्टाइलिश, बहुत ही प्रीमियम और लग्जरी है, देखने में कार बहुत ही बोल्ड लगती है। वहीं अगर बात करें इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको बहुत ही sharp LED headlights, LED DRL, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। यहाँ पर आपको ट्वेंटी इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और आपको दो सौ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है।
इंजन यहाँ पर आपको इस कार में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा 2.4 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और एट स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स जैसे कि twelve inch infotainment system, twelve inch का TFT driver display, three zone climate control, leather upholstery, leather upholstery steering wheel mounted control, six airbags, ABS, EBD, three drive modes, ADAS system, सब कुछ आपको शानदार फीचर्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो ये कार दोस्तों यहाँ पर दिसंबर स्टार्टिंग में लॉन्च हो जाएगी। नंबर नाइन पर आती है टोयोटा रश। रश एक सेवन सीटर एसयूवी है, तो जिनकी फैमिली छोटी और जिनका बजट कम है वो इस शानदार सेवन सीटर एसयूवी के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी नौ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन पंद्रह लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो कार में लुक्स एंड डिज़ाइन है वो सिंपल और स्टाइलिश है, लेकिन कार देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप मिलेगा। बस यहाँ पर आपको फॉग लैम्प्स जो है वो आपको हेलोजन में मिलेंगे, वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको बल्ब इंडिकेटर दिए जाते हैं। सेवनटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और आपको 195 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंजन इस कार में आपको मिलेगा 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाता है। इंटीरियर से बात करें तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर दिक्कत नहीं आएगी। फीचर्स आपको दिए जाते हैं seven inch infotainment system, steering wheel mounted control, auto AC, keyless entry, leather upholstery seat, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, lane keep assist, ये सब कुछ आपको मिल जाता है। और अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो दिवाली 2024 में ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर टेन पर आती है सुजुकी अर्टिगा फेसलिफ्ट। अर्टिगा का फेसलिफ्ट बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी आठ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन चौदह लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो कार में लुक्स एंड डिज़ाइन है वो यहाँ पर आपको कंप्लीटली नया मिलेगा, नया लुक्स मिलेगा, नया इलेक्ट्रिकल सेटअप मिलेगा, तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। बहुत ही शानदार आपको यहाँ पर हेडलाइट्स ऑफर किए जाएंगे और आपको नए अलॉय व्हील्स दिए जाएंगे। गाड़ी के इंटीरियर से भी यहाँ पर मेजर चेंजेस किए जाएंगे। फुल लेदर सीट्स आपको यहाँ पर दी जाएगी। जो सेफ्टी फीचर्स मिसिंग थे वो भी आपको यहाँ पर ऐड मिलेंगे और कुछ नए फीचर्स को ऐड ऑन यहाँ पर किया जाएगा। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये सेवन सीटर कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो दिवाली 2024 में ये कार लॉन्च हो जाएगी। आप यहाँ पर इसकी स्पॉटेड इमेजेस भी देख सकते हो। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इन 10 एस में से ऐसी कौन सी एसयूवी है जो आप अपनी फैमिली के लिए लेना पसंद करोगे। बाकी अगर आप Comfy Cars में नए आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.